ये तो रही Bihar की राजनीति की बात, थोड़ा प्रकाश Jharkhand की राजनीति पर भी डालते हैं। राजनीति से पहले हम आपको एक कहानी सुनाते हैं या फिर स्कूल के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। शिक्षा का मंदिर और पता नहीं कितने ही सम्मानित संज्ञाओं से स्कूल को सुशोभित किया जाता है, लेकिन Jharkhand में अगर नए स्कूल भवन का उद्घाटन होता है तो वहां लौंडा डांस कराया जाता है, वो भी माननीय मंत्री जी के सामने। मंत्री जी डांस का अपने समर्थकों के साथ खूब लुत्फ उठाते नजर आए, लेकिन अब यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। सोशल मीडिया पर भी अब पब्लिक इसका लुत्फ उठा रहे हैं। मामला चतरा जिले के चतरा जिला का है, जहां प्रतापपुर और कौरा उत्क्रमित विद्यालय के नए भवन का उद्घाटन करने श्रम मंत्री Satyanand Bhogta पहुंचे। वो अपने समर्थकों के साथ थे। उद्घाटन कार्यक्रम के बाद स्कूल की छत पर महफिल जमाया गया। महफिल में डांस का प्रोग्राम कराया गया, लेकिन यहां डांस स्कूल के बच्चे नहीं बल्कि लौंडे से डांस कराया गया है। करीब एक घंटा तक यह कार्यक्रम चला, लेकिन किसी की तरफ से कोई आपत्ति नहीं जताई गई। तस्वीरों में आप देखिए किस तरह से लौंडा नाच का लुत्फ उठा रहे हैं श्रम मंत्री Satyanand Bhogta. आप देखिए तस्वीरों में Jharkhand सरकार के श्रम मंत्री स्कूल के उद्घाटन में पहुंचते हैं और वहां महफिल लगाई जाती है। महफिल किस चीज की भाई? तो महफिल होती है लौंडा नाच की। और इस लौंडा नाच का अपने सहयोगी के साथ मिलकर श्रम मंत्री महोदय खूब लुत्फ उठा रहे हैं। आप देखिए उनके चेहरे की मुस्कान बता रही है कि कितना मजा आ रहा है। लेकिन विडंबना यह है कि यह लौंडा नाच उसी स्कूल के छत पर किया गया है जिस स्कूल भवन का उद्घाटन हुआ है। आप ही सोचिए, स्कूल भवन का उद्घाटन हो गया, कल से यहां छात्र पढ़ेंगे और उद्घाटन में मंत्री जी के सामने क्या होता है? लौंडा नाच। ये किस तरह का उदाहरण इन बच्चों के सामने पेश किया जा रहा है, ये आप खुद ही विचार कर सकते हैं। एक मंत्री एक पब्लिक फिगर होता है, एक आप कह सकते हैं कि लोग इनको देखते हैं, इन पर नजर बनाए हुए रहते हैं, लेकिन मंत्री महोदय को शायद ये नहीं पता है, शायद वो भूल चुके हैं कि वो मंत्री हैं। वो स्कूल भवन के उद्घाटन में पहुंचते हैं और लौंडा नाच हो रहा था, वो इतनी भी जहमत नहीं उठाते हैं कि इस नाच को बंद कराया जाए, क्योंकि स्कूल भवन में इस तरह के नाच का कराया जा रहा था। तस्वीरें आप देखिए और तस्वीरों में यह भी देखिए कि सूबे के महोदय माननीय मंत्री साहब, श्रम मंत्री साहब किस तरह से इस डांस का लुत्फ उठा रहे हैं।
और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी धनंजय लगातार बने हुए हैं। धनंजय, स्कूल को हम लोग मंदिर के तौर पर देखते हैं, लेकिन सिर्फ हम ही लोग देखते हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मंत्री महोदय शायद भूल गए कि वो स्कूल भवन के उद्घाटन में गए थे। स्कूल भवन का उद्घाटन हुआ, महफिल सजाई गई और महफिल सजाई गई स्कूल के छत पर। और छत पर क्या हुआ वो वीडियो में है और वो सब देख रहे हैं, लौंडा नाच हुआ है। धनंजय,
आयुष देखिए, चतरा के प्रतापपुर और कोरा उत्क्रमित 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 विद्यालय का है, जिसमें नए भवन का उद्घाटन करने के लिए श्रम नियोजन मंत्री Satyanand Bhogta गए हुए थे। और उद्घाटन के बाद स्कूल में अगर ऐसा प्रोग्राम होता है, कहीं ना कहीं मंत्री की तरफ से कुछ बयान नहीं आया, बयान का वेट करना चाहिए। लेकिन अगर प्रोग्राम ही कराना था उनको तो स्कूल में छात्र छात्राएं होते हैं, तो एक मनोरंजन के तौर पर
अब किस बात का इंतजार धनंजय, अब किस बात का इंतजार? हमें तो ये उम्मीद थी कि माननीय जो है उन्हें उसी वक्त आपत्ति जताई जानी चाहिए थी उनकी ओर से और तभी बंद कराया जाना था, क्योंकि वहां स्कूल का उद्घाटन हुआ है भाई और वहां बच्चे हैं जो कल से उस स्कूल में पढ़ेंगे, उनके दिमाग में एक चित्र छप चुका है कि मंत्री महोदय स्कूल के उद्घाटन में लौंडा नाच का लुत्फ उठा रहे थे, उन्हें उसी वक्त मना कराना था।
मैं वही बता रहा था आयुष, देखिए अगर ऐसा ही कुछ प्रोग्राम मनोरंजन के कार्यक्रम अगर होता है तो स्कूल में बच्चों के साथ छात्रों के साथ करवा सकते थे, लेकिन वहां उनके साथ जो कार्यकर्ता और समर्थक जो पहुंचे थे कुर्सी में बैठ के आराम से बच्चों के साथ लौंडा डांस का मनोरंजन ले रहे थे। हालांकि उधर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई, न, जैसे वीडियो वायरल हुई, वीडियो वायरल होने के बाद सुर्खियों में आ गई, लेकिन वीडियो कब का है ये भी जानकारी अब किसी के पास अभी नहीं बताया गया। और ये भी एक जानकारी, ऑथेंटिक जानकारी मंत्री की तरफ से पूछा जाएगा कि आखिर आप स्कूल शिक्षा का मंदिर जहां कहा जाता है वहां पे लौंडा डांस आखिर क्यों कराया गया, बच्चों के सामने में, नाबालिगों के सामने में एक लौंडा डांस का प्रोग्राम कराना और आयोजन कराना क्या शिक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़ा नहीं करता है? क्योंकि शिक्षा का मंदिर जहां पे बच्चों को भविष्य की शिक्षा दी जाती है, बच्चों को सिखाया जाता है, और वहां पे इस तरह से प्रोग्राम कराना, लौंडा डांस करवाना, कहीं ना कहीं सवाल खड़ा घेरा में आता है। Satyanand Bhogta जो मंत्री हैं उन पे सवाल खड़ा भी होता है। और ये एक बार की बात नहीं, कई बार ऐसे प्रोग्राम में Satyanand Bhogta जाते हुए देखे गए भी हैं। तो कहीं ना कहीं जब ये मिलेंगे, मीडिया के सामने आएंगे, तो कभी उनसे पूछा जाएगा कि आखिर क्या मजबूरी थी कि वहां पे लौंडा डांस कराना पड़ा, आखिर क्यों कराया गया, या अभी तक इसकी कोई जानकारी नहीं है। लेकिन ये सवाल खड़ा होता है कि शिक्षा के मंदिर में इस तरह से प्रोग्राम नहीं किया जाना चाहिए। शिक्षा का मंदिर होता है, वहां पे लोगों को शिक्षा दी जाती है, लोगों को एजुकेटेड किया जाता है, लोगों को जागरूक किया जाता है, लोगों को भविष्य के बारे में बताया जाता है कि कैसे वो अपने फ्यूचर्स पे क्या काम करेंगे। लेकिन अगर इस तरह से प्रोग्राम हुई, कहीं ना कहीं rjd के जो विधायक मंत्री हैं, विधायक हैं, अब सरकार में है तो सरकार से भी सवाल पूछा जाएगा कि सरकार को क्या इस तरह से प्रोग्राम किया कराया जाना चाहिए, आखिर कराया।
जी धनंजय, आपका तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये तो हमारे सहयोगी धनंजय, हम इनसे चर्चा कर रहे थे कि मंत्री Satyanand Bhogta जो कि श्रम मंत्री हैं, वो किस तरह से लौंडा नाच का लुत्फ उठा रहे थे। ठीक है, अगर कोई एक निजी कार्यक्रम होता तो कोई बात नहीं थी, एक स्कूल का उद्घाटन हो रहा, उस स्कूल के उद्घाटन में छत पर महफिल सजाई गई है और एक उदाहरण, किस तरह का उदाहरण बच्चों के सामने पेश किया जा रहा है, ये आप खुद समझ सकते हैं। मंत्री महोदय, माननीय महोदय डांस देख रहे हैं, वो भी लौंडा डांस, वो भी स्कूल के उद्घाटन में। अब आप खुद समझिए कि ये बच्चों के दिमाग में किस तरह के चित्र को छोड़ जाएगा। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। देश, दुनिया और राज्य की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Bharat News 24। नमस्कार।